चुनाव नतीजों के बाद राहुल गांधी का मोदी पर पहला बड़ा आरोप। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने कुछ कॉरपोरेट क्रोनियों को फायदा पहुंचाने के लिए खुदरा स्टॉक निवेशकों को धोखा दिया है। 6 जून को आयोजित एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस नेता ने दावा किया कि मोदी और उनके सहयोगी गृह मंत्री Amit Shah ने शेयर बाजार को धोखे से प्रभावित करने के लिए पाँच करोड़ निवेशक परिवारों को गुमराह किया ताकि लोगों को निवेश करना चाहिए। उन्होंने कहा कि 4 जून 2024 को जब हाल ही में संपन्न लोकसभा चुनाव के परिणाम घोषित किए जा रहे थे, तब आम भारतीयों को 30 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। राहुल गांधी ने यह भी कहा कि मोदी और शाह इस तथ्य से अवगत थे कि उनकी भारतीय जनता पार्टी भाजपा को चुनाव में बहुमत नहीं मिलने जा रहा है, लेकिन उन्होंने बेईमान एग्जिट पोल एजेंसियों के साथ सांठगांठ की, जिन्होंने परिणाम से एक दिन पहले घोषणा की कि भाजपा आसानी से चुनाव जीत जाएगी। राहुल गांधी ने कहा, यह एक आपराधिक कृत्य है। उन्होंने यह भी कहा कि मोदी और शाह दोनों ने अपने कॉरपोरेट मित्र गौतम अडानी के स्वामित्व वाले एक टीवी चैनल को शेयर बाजार पर अपने साक्षात्कार दिए, जो शेयर बाजार में हेरफेर और मनी लॉन्ड्रिंग से संबंधित गंभीर जांच का सामना कर रहा है। कांग्रेस नेता ने आरोप लगाया कि भाजपा फर्जी चुनाव सर्वेक्षकों और संदिग्ध विदेशी निवेशकों के बीच आपराधिक सांठगांठ हो सकती है, जिन्होंने छोटे भारतीय निवेशकों की कीमत पर भारी मुनाफा कमाया है। कांग्रेस ने शेयर बाजार के इस भारी घोटाले में मोदी और शाह की भूमिका की जांच के लिए संयुक्त संसदीय समिति JPC के गठन की मांग की है। भाजपा ने पिछले घोटालों की JPC जांच की मांग को खारिज कर दिया है, जबकि राहुल गांधी ने कहा कि लोकसभा चुनाव के बाद विपक्ष इतना मजबूत है कि वह JPC जांच करा सकता है। राहुल गांधी के आरोपों के जवाब में 6 जून को भाजपा के एक राजनेता ने पूरी तरह से अस्पष्ट खंडन जारी किया, जिसमें कांग्रेस नेता द्वारा उठाए गए किसी भी मुद्दे को संबोधित नहीं किया गया था। इसलिए शेयर बाजार घोटाले की संभावना है, जिसकी संयुक्त संसदीय समिति द्वारा जांच की जानी चाहिए। आप इस वीडियो के तहत दिए गए संबंधित लिंक देख सकते हैं और RMN YouTube channel की सदस्यता ले सकते हैं। धन्यवाद।